तो गाईज यर क्या हाल चाल आप लोगों के तो जैसे कि गाईज यहाँ पे हमारा एक ग्लॉल के स्किन पे कितना बवाल हो रहा है जो कि गाईज ओ फ्री में मिलना चाहिए था लेकिन अफसोस की बात है ओ हमें फ्री में नहीं मिल रहा है तो यहाँ पे गाईज आप लोगों हम तच्चूत यह हैं दुवारा क्रेंगे तो गाइस जो बंदे बच गए हो जाके आप लोग भी स्पैम कीजे क्योंकि यह लोग महरवान करके आप लोगों को अगर यह ग्लॉल देते हैं तो कतर खतरनाक हो जाएगा तो गाइस जैर आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा ओभी 29 ऑपडेट के बाद हमारा जो करेक्टर वगरा है हावा में उड़ने लगेंगे तो अगर्ष्ट के महिने आप लोगों को ओभी 29 ऑपडेट देखने के लिए मिलेगा और वहीं पर काफी सारे करेक्टर के स्किल्ट वगरा चेंज होंगे तो यहां पर मैं अगर आप लोगों को बता दूँ आलोग उकांग और यहां पर कोरोनो यह तीन करेक्टर का स्किल्ट वगरा चेंज हो जाएगा बोलनू तो आप लोगों का रियक्शन कैसा होगा प्लीज मेरे कॉमेंट बॉक्स पे कॉमेंट कीजिए तो यहां पर ओभी 29 ऑपडेट के बा सबसे पहला किरैकटर निकल के आता है लुकेटा तो यहां पर यह क्या होता था पहले जो कि अभी का स्किल्ट है मैं आप लोगों को बता देता हूँ , पहला किल्ट करोगे तो आप 5 हप मिलेगा तो पूरे गेम पे दोसोंगओ कोप्चास हप मिलने वाला है पूरे गेम पे 250 HP आप लोग लेके खेल सकते हो 2 Kill करने से अगर आप लोग लुकेटा करक्टर का Skill यूज करते हो तो पहले क्या होता था आप लोग अगर लुकेटा करक्टर लेकर 2 Kill करते थे तो आप लोगों को technically 35 HP मिलता था लेकिन आप आप लोगों को 250 HP मिलने वाला है उसी के साथ हमारा जो दूसरा करेक्टर है सानी और यहाँ पर यह करेक्टर का ability वगरा मैं आप लोगों को बताता हूँ यहाँ पर आप लोगों को पहले देखने के लिए मिल रहा था जैसे कि आप लोग एनिमी को किल करोगे तो आप लोगों का जो best है वो upgrade होता था और यहाँ पर आप लोगों को 3 level तक का कर देता था अगर आप लोगों का best damage नहीं होता तो तो अभी इसका skill जो है 20% upgrade करता है best को अगर OB 29 update के बाद आप लोगों को यह character को देखें तो यह आप लोगों को 65% upgrade करके देगा best को अगर आप लोगों का best damage नहीं होगा और 2 level का आप लोग पहन के रखोगे तो यह 3 level का भी हो जाएगा तो यहाँ पर यह भी character अगर आप लोग ले के खेलते हो तो guys यह भी कत्तरनाक बना दिया गया है यहाँ पर 2 character है guys एक जो है लुकेटा और दूसरा जो है सानी character और पर Corona का भी ability change हुआ है तो यह जो 3 character है active skill वाला यह character आप लोगों को कुछ देखने के लिए नहीं मिलेगा जैसा था ऐसा ही रहने वाला है active skill का character change नहीं होगा लेकिन आप लोगों को यह 2 character change देखने के लिए मिलेगा लुकेटा और शानी तो यह तो हो गए पुराने character की बात तो अभी हम बात करते हैं एक new vanker वाला character आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा जो की self recover आप लोगों को यह character पे देखने के लिए मिल रहा है जैसे कि यह जो वीडियो बेज 99 का है आप लोगों ही से भी देख सकते हो तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो यह down हो चुक और अपने teammate को भी self recover कर सकते हो जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो automatic को self recover हो चुका है ऐसे करके यह character भी आप लोगों को OB 29 update के बाद देखने के लिए मिलेगा और इसका एक ही खास बात है आप लोग automatic revive भी हो जायोगे साथ साथ 60 HP तक यहाँ पे बढ़ा भी ले सकते हो तो यहाँ पे अपने teammate का भी help कर सकते हो अपने teammate self recover भी होगे साथ ही उनका भी HP बढ़ेगा तो यह एक खास बात है उसी के साथ आप लोगों को और एक guild war देखने के लिए मिलेगा जहाँ पे अपने guild versus guild match करोगे और उहीं पे आप लोग जीते तो यहाँ पे नीचे आप देख सकते हो name changer card और diamond royal voucher साथ ही gold royal voucher भी आप लोग यहाँ से ले सकते हो तो यहाँ पे आप लोगों को क्या मिलेगा बस इतना ही reward मिलेगा आप लोगों का जो guild के साथ war होगा guild versus guild साथ ही यहाँ पे class squad होगा जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो बर्मोडा 2.0 ही so guys आज के लिए बस इतना ही I hope कि मेरे वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो अगर वीडियो पसंद आया हो तो please channel को subscribe करके right में होने आले bell icon को tap करके all पे press कीजिए तो फिर मिलते हैं ऐसा इना amazing वीडियो के साथ तब तक के लिए bye